हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, Mumbai University IDOL के जितने भी स्टूडेंट थे, इन्हें इंतजार था कि हमारा एग्जाम डेट कब से है, हमारा एग्जाम कब से चालू होने वाला है। काफी ऐसे स्टूडेंट ने ये सवाल पूछा हुआ है जो मेरे यूट्यूब चैनल पे भी आपको मिल जाएगा, व्हाट्सएप, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे भी काफी लोगों ने कमेंट करके पूछा है। तो दोस्तों, कुछ स्टूडेंट का टाइम टेबल आ गया है, किन किन स्टूडेंट का आया है मैं इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूं। तो जितने भी नए दोस्त हैं प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में जरूर शेयर करना। साथ ही साथ और एक सवाल है जो इस वीडियो में ही कवर कर देता हूं कि सर एग्जाम ऑफलाइन होने वाला है कि ऑनलाइन होने वाला है, ये सवाल काफी ज्यादा स्टूडेंट का था। तो दोस्तों, मैंने 100% बताया कि आपका एग्जाम कौन सा होने वाला है। मैंने वीडियो इसके रिगार्डिंग बनाया है, आप चैनल पे जाके वीडियो देख सकते हो, या तो इस वीडियो के एंड में या तो आई बटन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप जाके उस वीडियो को भी देख सकते हो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों टाइम टेबल की। दोस्तों ये आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि कुछ स्टूडेंट का टाइम टेबल आ गया है, किनका किनका आ गया है दोस्तों मैं सब चीज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सिर्फ रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखना। देखिए Mumbai University IDOL, ठीक है, institution of digital and open learning, ठीक है, ये Santacruz बैच का है, कलीना यूनिवर्सिटी का। और देखिए date of commencement of online examination, दोस्तों इधर ही आपको क्लियर होगा कि एग्जाम आपका कैसे होने वाला है। आप सभी स्टूडेंट का जो एग्जाम है वो ऑनलाइन मोड होने वाला है, ऑफलाइन मोड नहीं होने वाला है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि कौन से कौन से बोर्ड का एग्जाम होने वाला है। दोस्तों जो सीबीसी बोर्ड है जो Mumbai University ने चालू रखा है वो प्लस नॉन सीबीसी बोर्ड, ठीक है, मतलब जो स्टेट बोर्ड आ जाता है, इन दोनों स्टूडेंट का है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को जो एग्जाम पेपर है, जो एग्जाम होने वाला है, वो मैं सीबीसी स्टूडेंट का बता देता हूँ, इसी के नीचे नॉन सीबीसी स्टूडेंट का भी है। दोस्तों सीबीसी जो बोर्ड का है, जो F Y B A fresher student है, उनका 20 अप्रैल से चालू हो रहा है। F Y B com fresher student का भी 20 तारीख से हो रहा है। दोस्तों मैं फ्रेशर बोल रहा हूँ, इसके पीछे रीजन है कि कुछ रिपीटर स्टूडेंट का भी एग्जाम डेट को डिक्लेयर किया गया है, इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ, तो एकदम ध्यान से सुनिए और ध्यान से देखिए। फिर BSc IT student fresher student का 20 अप्रैल से है, ठीक है। एमएससी और एमए मैथमेटिक्स फ्रेशर स्टूडेंट का 20 अप्रैल से है। एमएससी IT fresher student का 20 तारीख से एग्जाम इनका भी चालू होने वाला है। साथ में एमएससी के स्टूडेंट पूछ रहे कि सर हमारा एग्जाम ऑनलाइन होने वाला है कि ऑफलाइन होने वाला है। दोस्तों आप लोगों के ऊपर ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड अप्लाई किया गया है और आप ये फ्रेशर स्टूडेंट का भी तारीख है 20 अप्रैल। अब दोस्तों इसके नीचे हम बात कर लेते हैं नॉन सीबीसी SEMSETER Pattern, ठीक है। जो नॉन सीबीसी है, जो मतलब स्टेट बोर्ड से एग्जाम दे रहे हैं उन सभी स्टूडेंट को बीएससी आईटी रिपीटर की बात कर रहा हूं, सेम वन रिपीटर का 20 अप्रैल से एग्जाम है, ठीक है। फिर BSc IT fresher and repeater दोनों का, ठीक है, सेम थर्ड का 22 अप्रैल से एग्जाम है। BSc IT fresher and repeater 20 अप्रैल से एग्जाम है। बीएस अपना एमएससी, ठीक है, MCA sorry MCA online and offline mode में है, ठीक है। रिपीटर स्टूडेंट का सेम वन का 20 अप्रैल से है, ठीक है। सेम थर्ड का MCA online offline mode fresher and repeater दोनों के स्टूडेंट के लिए 22 अप्रैल से होने वाला है। Sem five MCA online offline mode fresher and repeater 20 अप्रैल से होने वाला है। फिर पीजी डीएफएम, फिर पीजी डीओआरएम फ्रेशर और रिपीटर स्टूडेंट का दोस्तों 20 अप्रैल से होने वाला है। अगर सेम टू की बात करूं डीजी पीजी डीएफएम की, तो इनका 22 अप्रैल से होने वाला है। अगर एमसीए ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड रिपीटर की बात करूं तो 6 मई से है, और एमसीए ऑनलाइन ऑफलाइन मोड की बात करूं रिपीटर की तो 7 मई से है, और प्रोजेक्ट जो है रिपीटर स्टूडेंट का वो 3 मई से है। तो दोस्तों ये रहा Mumbai University का सर्कुलर, इन स्टूडेंट के लिए बात हुई है। आप यहाँ से जाके अप्लाई भी कर सकते हो, उनका अपना ये ऑनलाइन वेबसाइट दिया हुआ है Mumbai University का। अब बात कर लेते हैं, अब जो दिमाग पे आने वाला है कि सर एमए स्टूडेंट के लिए आ गया लेकिन एमकॉम स्टूडेंट का क्या, एसवाई बीकॉम स्टूडेंट का क्या, टीवाई बीकॉम स्टूडेंट का क्या, इनका अभी तक क्यों नहीं आया है। तो दोस्तों जैसे ही आप लोगों के लिए भी आएगा, मेरे इस चैनल पे वीडियो आप लोगों को 100% मिल जाएगा। सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, बिकॉज जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगा आपके मोबाइल तक इस एजुकेशन रिलेटेड अपडेट जरूर आ जाएंगे। तो दोस्तों बस आप मुझे सपोर्ट कीजिए, मैं डेफिनेटली आप लोगों को हर एजुकेशन रिलेटेड इंफॉर्मेशन दूंगा। अगर आपको किसी और टॉपिक के रिगार्डिंग भी वीडियो चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताइए, मैं उसके रिगार्डिंग भी वीडियो बनाऊंगा। फिर से मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद जय भारत।